हरियाणा में भी हाल ही में विधानसभा चुनाव के नतीजे आए हैं और उसके बाद मंथन जो है शुरू हो चुका है और पंजाब में भी अब बाई इलेक्शंस होने वाले हैं और पंजाब कांग्रेस ने भी अब तैयारियां शुरू कर दी है। हमारे साथ बात करने के लिए सांसद और पंजाब प्रधान जो है कांग्रेस मौजूद है राजा वड़िंग सर, तैयारियां शुरू कर दी गई हैं आपकी तरफ से क्योंकि बाई इलेक्शंस है, हालांकि आपकी धर्मपत्नी तो लगातार गिद्दड़बाहा में तैयारी जो है कर रही हैं और बाई इलेक्शन पंजाब में जल्दी आने वाले हैं।
तो ये धर्मपत्नी वाली बात कहाँ से आई? परिवार हमेशा ही गिद्दड़बाहा में पंद्रह साल से तैयारियां करता रहता है। चुनाव कोई भी लड़े, तैयारियां तो हम ही को करनी है और अध्यक्ष का फर्ज बनता है, अध्यक्ष के परिवार ने भी वहाँ काम करता है। दूसरी बात, तैयारियां हमारी हमारी तो पार्लियामेंट से ही तैयारियां हैं, तो मेरे को लगता है मजबूती से चुनाव लड़ेंगे हम सब लोग। पार्टी जिसको चुनाव लड़ाएगी, क्योंकि ये फैसला टिकट कौन लड़ेगा कौन नहीं लड़ेगा ये आ, केंद्र करता है, Rahul Gandhi और खड़गे साहब करते हैं। तो मजबूती से चुनाव लड़ेंगे। पंचायतों की जो चुनाव हो रहे हैं उनके बारे में भी समीक्षा हुई और जो आने वाले चार लोकसभा और विधानसभा उनके बारे में भी है।
सर, हरियाणा के भी इलेक्शन हुए हैं, चुनाव के जो नतीजे बड़े हैरानीजनक है, इसको लेके कल बैठक भी दिल्ली में हुई है और अगर इसी को पंजाब के नज़रिए से अगर देखा जाए तो लगता है कि जो गुटबाजी कांग्रेस में हमेशा देखने को मिलती है पंजाब में ऐसे नहीं होगी। हालांकि लोकसभा चुनाव के नतीजे पंजाब में देखे गए थे कि कांग्रेस मिलके चली तो सात जो सीटें थी, तो लगता है विधानसभा चुनाव में ऐसा रहेगा बाई इलेक्शन में?
देखो आप देखो, घर घर की परिस्थितियां अलग अलग होती हैं।
हाँ।
एक पड़ोस में घर की स्थिति में जो जो घर वाला और घर वाली रोज लड़ते हैं, दूसरे वाले एक दूसरे को रोज अच्छे से रखते हैं। तो आप ये नहीं कह सकते कि हरियाणा में देखते हुए और यहाँ क्या होगा फलां होगा। पंजाब की अलग स्थितियाँ हैं, हरियाणा की अलग स्थिति थी। पंजाब में बेहतरीन प्रदर्शन रहा है और पंजाब में हमारी ऐसी किसी की किसी व्यक्ति की कोई लड़ाई नहीं है। हर बंदे के मन के अपने अपने भाव होते हैं और मेरे को लगता है पंजाब के गुटबाजी नाम की कोई चीज़ नहीं है और हरियाणा में भी इस प्रकार की कोई गुटबाजी नहीं। जब बंदा जब चुनाव हार जाते हैं तो फिर ये बातें मीडिया और तमाम लोग कहते हैं गुटबाजी थी, कहाँ आपने गुटबाजी? ये तो रहता ही है, हर व्यक्ति कुछ ना कुछ बनना चाहता है, हर व्यक्ति चाहता है, हर मीडिया में व्यक्ति चाहता है, लेकिन ऐसा मैंने देखा नहीं किसी मंच पे खोल ले नेता जो चुनाव में लड़ रहे हों। और भी बहुत सारी कमियां हो रही होंगी, ये लड़ाई की वजह से कांग्रेस वहां पर नहीं हारी है।
आप क्या कारण मानते हैं कांग्रेस के जो नतीजे रहे हैं?
मेरे को तो मेरे को तो ये पता नहीं मैं ये बात कितनी ऑथेंटिक हो सकती है, लेकिन मेरे को तो अब ये पूर्ण शक होने लगा है ईवीएम के ऊपर कि कोई ना कोई गड़बड़ कहीं ना कहीं ईवीएम में ज़रूर है।
Thank you so much sir. तो ये थे हमारे साथ बात करने के लिए राजा वड़िंग, कैमरामैन अलजिंदर के साथ चंडीगढ़ से टीवी नाइन के लिए अमनप्रीत कौर।